जय हिंद दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है केंद्रशासित प्रदेश। केंद्रशासित प्रदेश से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो सारे लिए गए हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। बात करें वर्तमान समय में, तो वर्तमान समय में भारत में जो केंद्रशासित प्रदेशों की संख्या है वो आठ है। कई बार एग्जाम में सीधे सीधे पूछा गया है। एक प्रशासक के रूप में उपराज्यपाल होता है जो भारत के राष्ट्रपति का प्रतिनिधि होता है और केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त किया जाता है। चलिए क्वेश्चन के फॉर्म में कवर करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, केंद्रशासित प्रदेश Delhi की राजधानी क्या है? केंद्रशासित प्रदेश Delhi की राजधानी क्या है? तो Delhi की जो राजधानी है वो है नई Delhi. नई Delhi केंद्रशासित प्रदेश Delhi की राजधानी है। बात यह हो रही है Delhi की, जिसकी राजधानी है नई Delhi. मुख्यमंत्री जो वर्तमान समय में है वो है अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल वर्तमान समय में Delhi के मुख्यमंत्री हैं। उपराज्यपाल की बात करें तो उपराज्यपाल जो है वो अनिल बैजल हैं। अनिल बैजल वर्तमान समय में Delhi के उपराज्यपाल हैं। जिलों की बात करें तो जिलों की संख्या नौ है और सीटों की बात करें तो सीटों में विधानसभा की सत्तर सीटें हैं, लोकसभा की सात सीटें हैं और राज्यसभा की तीन सीटें हैं। राजभाषा की बात करें तो राजभाषा जो यहाँ की है वह है हिंदी और अंग्रेजी। हिंदी और अंग्रेजी केंद्रशासित प्रदेश Delhi की राजभाषा है। और उच्च न्यायालय की बात करें तो उच्च न्यायालय जो इसका स्थित है वो Delhi में स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, केंद्रशासित प्रदेश अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह की राजधानी क्या है? केंद्रशासित प्रदेश अंडमान एंड एंड निकोबार द्वीप समूह की राजधानी क्या है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है पोर्ट ब्लेयर। पोर्ट ब्लेयर केंद्रशासित प्रदेश अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है। बात यह हो रही अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह की, जिसका निर्माण या गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह का निर्माण या गठन हुआ था। राजधानी की बात करें तो राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। उपराज्यपाल की बात करें तो admiral D K Joshi. Admiral D K Joshi यहाँ के उपराज्यपाल हैं। जिलों की संख्या की बात करें तो जिलों की संख्या तीन है और सीटें की बात करें तो लोकसभा की एक सीटें हैं, राज्यसभा की कोई सीटें नहीं है। राजभाषा की बात करें तो राजभाषा हिंदी और अंग्रेजी। उच्च न्यायालय जो की उच्च न्यायालय जो इसका है वह कलकत्ता उच्च न्यायालय, पोर्ट ब्लेयर खंडपीठ का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला अगला क्वेश्चन है, केंद्रशासित प्रदेश चंडीगढ़ की राजधानी क्या है? केंद्रशासित प्रदेश चंडीगढ़ की राजधानी क्या है? तो चंडीगढ़ की जो राजधानी है वो है चंडीगढ़। केंद्रशासित प्रदेश चंडीगढ़ की जो राजधानी है वो है चंडीगढ़। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा चंडीगढ़ किन किन भारत के राज्यों की राजधानी है। बात यह हो रही चंडीगढ़ की, जिसका निर्माण या गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ को। एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ को चंडीगढ़ चंडीगढ़ केंद्रशासित प्रदेश का निर्माण या गठन हुआ था। राजधानी की बात करें तो राजधानी है चंडीगढ़। प्रशासक जो है वो है बनवारी लाल पुरोहित। बनवारी लाल पुरोहित चंडीगढ़ के प्रशासक हैं। राजभाषा की बात करें तो राजभाषा है हिंदी, पंजाबी और अंग्रेजी। हिंदी, पंजाबी और अंग्रेजी यहाँ की राजभाषा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, केंद्रशासित प्रदेश दादर और नगर हवेली एवं दमन दीव की राजधानी क्या है? केंद्रशासित प्रदेश दादरा और नागर हवेली एवं दमन दीव की राजधानी क्या है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो आता है दमन। दमन जो है वो केंद्रशासित प्रदेश दादरा नगर हवेली एवं दमन दीव की राजधानी है। बात यहाँ हो रही दादरा नगर हवेली एवं दमन दीव की।
दमन दमन दीव की, दोनों अब एक हो गए। 26 जनवरी 2020 से अस्तित्व में आया। इसका निर्माण या गठन हुआ था 26 जनवरी 2020 को। राजधानी जो है वो दमन, प्रशासक जो है यहाँ है वो है प्रफुल्ल खोदा पटेल। प्रफुल्ल खोदा पटेल यहाँ के प्रशासक हैं। और राजभाषा की बात करें तो कोंकणी, गुजराती और हिंदी, कोंकणी, गुजराती और हिंदी यहाँ की राजभाषा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, केंद्रशासित प्रदेश लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? केंद्रशासित प्रदेश लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? तो केंद्रशासित प्रदेश लक्षद्वीप की जो राजधानी वो है कौरती। कौरती जो है केंद्रशासित प्रदेश लक्षद्वीप की राजधानी है। बात यहाँ हो रही लक्षद्वीप की, जिसका निर्माण या गठन हुआ था 1 नवंबर 1956 को। राजधानी है कौरती। प्रशासक जो है यहाँ पे प्रफुल्ल खोदा पटेल है। प्रफुल्ल खोदा पटेल लक्षद्वीप के भी प्रशासक हैं। जिलों की संख्या की बात करें तो जिलों की संख्या है एक। राजभाषा की बात करें तो मलयालम और अंग्रेजी, मलयालम और अंग्रेजी यहाँ की राजभाषा। उच्च न्यायालय की बात करें तो यहाँ का जो उच्च न्यायालय है वो कोच्चि केरल का है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी की राजधानी क्या है? केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी की राजधानी क्या है? तो पुदुचेरी की जो राजधानी वो है पांडिचेरी। पांडिचेरी पुदुचेरी की राजधानी है। बात यहाँ हो रही पुदुचेरी की, जिसका निर्माण या गठन हुआ था 7 जनवरी उन्नीस को। राजधानी है पुदुचेरी। मुख्यमंत्री यहाँ है एन रंगास्वामी। एन रंगास्वामी यहाँ पर मुख्यमंत्री हैं और उपराज्यपाल जो है वो टी टी सौंदरराजन है। टी सौंदरराजन यहाँ के उपराज्यपाल हैं। जिलों की संख्या की बात करें तो जिलों की संख्या है यहाँ पे दो। राजभाषा जो है तमिल, फ्रेंच और अंग्रेजी। तमिल, फ्रेंच और अंग्रेजी यहाँ की राजभाषा। उच्च न्यायालय जो है वो मद्रास उच्च न्यायालय यहाँ का भी उच्च न्यायालय है। सीटों की बात करें तो लोकसभा की एक सीटें हैं, विधानसभा की तीस सीटें। एक चीज और ध्यान रखिएगा, भारत की सबसे छोटी विधानसभा जो है वो यहीं की है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश Jammu Kashmir की राजधानी क्या है? केंद्र शासित प्रदेश Jammu Kashmir की राजधानी क्या है? तो Jammu Kashmir की जो राजधानी है वो है श्रीनगर और जम्मू। श्रीनगर जो है वो ग्रीष्मकालीन राजधानी है और जम्मू जो है शीतकालीन राजधानी है। बात यह हो रही Jammu Kashmir की, जिसका निर्माण या गठन हुआ इकतीस अक्टूबर 2019 को। इकतीस अक्टूबर 2019 को Jammu Kashmir जो है वो केंद्रशासित केंद्रशासित प्रदेश बना। राजधानी जो है यहाँ की दो राजधानियां हैं। समर कैपिटल जो है श्रीनगर, विंटर कैपिटल जो है शीतकालीन। उपराज्यपाल की बात करें तो मनोज सिन्हा वर्तमान समय में यहाँ के उपराज्यपाल हैं और उपराज्यपाल हैं। जिलों की संख्या की बात करें तो जिलों की संख्या 20 है। सीटें जो है वो लोकसभा की पांच सीटें हैं, राज्यसभा की चार सीटें हैं और विधानसभा की नवासी सीटें हैं। यहाँ विधान परिषद भी है जिसकी सीटों की संख्या छत्तीस है। राजभाषा की बात करें तो कश्मीरी, डोगरी, उर्दू, हिंदी और अंग्रेजी यहाँ की राजभाषा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश Ladakh की राजधानी क्या है? केंद्र शासित प्रदेश Ladakh की राजधानी क्या है? तो केंद्र शासित प्रदेश Ladakh की जो राजधानी है वो है लेह। लेह जो है केंद्र शासित प्रदेश Ladakh की राजधानी है। बात यह हो रही Ladakh की, जिसका निर्माण या गठन हुआ था इकतीस अक्टूबर 2019 को। राजधानी जो है वो लेह है। उपराज्यपाल जो यहाँ है वो है राधाकृष्ण माथुर। राधाकृष्ण माथुर यहाँ के उपराज्यपाल हैं।
जिलों की बात करें तो जिलों की संख्या दो है, लेह और कारगिल। राजभाषा की बात करें तो हिंदी, लद्दाखी और तिब्बती यहाँ की राजभाषा है। तो यह जो कंप्लीट वीडियो था भारतीय केंद्रशासित प्रदेश से था, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थी वो भी सारे लिए गए हैं। अब चलिए आज के वीडियो से क्वेश्चन है उसका राइट आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के वीडियो से क्वेश्चन है, केंद्रशासित प्रदेश लक्षद्वीप में जिलों की संख्या कितनी है? केंद्रशासित प्रदेश लक्षद्वीप में जिलों की संख्या कितनी है? इसका जो भी राइट आंसर होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ साथ में वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी जरूर लगाइए बताइएगा। हाँ, इसका फ्री पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप चाहे तो वहां से इसका फ्री पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। और हाँ, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और इसे किसी एजुकेशन ग्रुप में वीडियो को शेयर भी जरूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।